Good morning students. Welcome to online lecture. Students, हम लोगों ने लेसन नंबर वन हिंदी वर्णमाला इसमें कॉन्सोनेंट पढ़ना स्टार्ट किया था। आपको याद है? यस, उसमें से हम लोगों ने आधे व्यंजन यानी कॉन्सोनेंट भी पढ़े थे। क्या आपको वो समझ आ गए थे व्यंजन, मुझे बताओ? वेरी गुड। तो स्टूडेंट्स, अभी हम बचे हुए व्यंजन यानी कॉन्सोनेंट पढ़ेंगे। आज के लेक्चर में हम बचे हुए व्यंजन कॉन्सोनेंट पढ़ेंगे। तो आप सब रेडी हो आगे के व्यंजन पढ़ने के लिए? वेरी गुड। तो चलो अब हम लेक्चर की ओर बढ़ते हैं, ठीक है?
Page number three, lesson number one, Hindi वर्णमाला, हिंदी अल्फाबेट्स। स्टूडेंट्स, हम लोगों ने स्वर तो सीखे और व्यंजन भी स्टार्ट किए थे हम लोगों ने। स्टूडेंट्स, व्यंजन यानी कॉन्सोनेंट भी स्टार्ट किए थे। उसमें से हम लोगों ने क से भ तक के व्यंजन पढ़े। स्टूडेंट्स, क्या आपको क से भ तक के व्यंजन समझ आ गए? कौन से व्यंजन से कौन सा शब्द बनता है वो समझ आ गया? वेरी गुड। अभी हम लोग म से व्यंजन पढ़ना स्टार्ट करेंगे। जो बचे हुए व्यंजन है म से ज्ञ तक के व्यंजन पढ़ेंगे। तो चलो अब हम स्टार्ट करते हैं। पहले मैं आपको ये व्यंजन पढ़ के दिखाती हूँ। म, य, र, ल, व, श, श, स, ह, श, त्र, ज्ञ। यस। म। तो स्टूडेंट्स मुझे बताओ म से क्या आता है? बताओ बताओ स्टूडेंट्स, म से क्या आता है? म से मछली। मछली यानी फिश। मछली यानी फिश। मछली हमेशा पानी में रहती है। मछली कहाँ रहती है स्टूडेंट्स? मछली हमेशा पानी में रहती है, वह पानी के बाहर नहीं रह सकती। मछली जो है वह पानी के बाहर रह सकती है स्टूडेंट्स मुझे बताओ? नहीं, मछली पानी के बाहर नहीं रह सकती, वह पानी के अंदर ही रह सकती है।
ज्यादातर समुद्र में पाई जाती है। मछलियाँ जो रहती है वो ज्यादातर समुद्र में पाई जाती है। मछली जो है वो एक जलचर प्राणी है। आप लोगों ने तो मछली देखी ही होगी स्टूडेंट्स, मुझे बताओ क्या आप लोगों ने मछली देखी है स्टूडेंट्स? आप लोगों ने मछली तो देखी होगी। और मछली कहाँ रहती है? मछली पानी में रहती है। क्या आपको वो कविता याद है जब हम आप छोटे थे तभी हम लोगों ने कविता पढ़ी थी, मछली जल की रानी है? यस। तो म से क्या आता है बताओ? म से मछली यानी फिश। मछली कहाँ रहती है? मछली हमेशा पानी में रहती है और मछली बिना पानी के नहीं रह सकती, बिना पानी के वो जिंदा नहीं रह सकती। म से मछली और म से मटर भी आता है यानी पीस। मटर एक सब्जी है। स्टूडेंट्स, बच्चों, क्या आप लोगों ने मटर की सब्जी खाई है? मुझे बताओ, क्या आपने मटर की सब्जी खाई है? किसको किसको मटर की सब्जी पसंद है खाना? बताओ किसको किसको मटर की सब्जी खाना पसंद है? मटर हरे रंग का होता है, मटर ग्रीन कलर का होता है और उसमें छोटे छोटे मटर में दाने होते हैं, मटर के दाने होते हैं। स्टूडेंट्स, क्या आप लोगों को मटर की सब्जी पसंद है? मुझे बताओ। स्टूडेंट्स, आप लोगों को मटर की सब्जी पसंद है? यस, आप लोगों ने मटर की सब्जी तो खाई होगी ना स्टूडेंट्स? आप लोगों ने मटर की सब्जी खाई होगी। मटर यानी पीस। तो म से मछली यानी फिश और म से मटर पीस भी आता है। नेक्स्ट, य, य से यज्ञ। य से क्या आता है? यज्ञ। य के बाद है र। र से क्या आता है? रस्सी। र से क्या आता है? रस्सी यानी रोप। बच्चों, आप लोगों ने रस्सी तो देखी होगी ना? बताओ स्टूडेंट्स, आप लोगों ने रस्सी देखी है? आप लोगों ने रस्सी तो देखी होगी। रस्सी के इस्तेमाल कुछ ना कुछ सामान बांधने के लिए ना या कुछ और करने के लिए किया जाता है। रस्सी, र से रस्सी यानी रोप। आप लोगों ने रस्सी तो देखी होगी ना स्टूडेंट्स? यस, र से रस्सी भी आता है, र से रथ भी आता है। नेक्स्ट, र के बाद है ल। ल से स्टूडेंट्स आता है लड्डू। ल से क्या आता है? लड्डू।
बच्चों, मुझे बताओ लड्डू कैसा होता है? स्टूडेंट्स मुझे बताओ लड्डू कैसा होता है? लड्डू गोल और मीठा होता है। लड्डू कैसा होता है? लड्डू गोल और मीठा होता है। यस, आप लोगों ने लड्डू तो खाया ही होगा। मुझे बताओ किस किस ने लड्डू खाया है? आप लोगों ने लड्डू तो खाया ही होगा। किसको किसको लड्डू खाना पसंद है मुझे बताओ? किस किस को लड्डू खाना पसंद है? लड्डू अलग-अलग चीज़ों से बनाया जाता है। अलग-अलग टाइप का भी लड्डू होता है। मोतीचूर का लड्डू, अलग-अलग प्रकार का लड्डू होता है। आप लोगों ने कौन सा लड्डू खाया है? यस, लड्डू खाना तो सबको पसंद ही है। और लड्डू कैसा होता है? गोल और मीठा। यस, तो ल से लड्डू और ल से लट्टू भी आता है, वो खेलने वाली चीज होती है लट्टू। तो ल से लड्डू। नेक्स्ट व, व से क्या आता है स्टूडेंट्स मुझे बताओ? व से वकील, व से वकील यानी एडवोकेट। बच्चों, आप लोगों ने वकील को कहाँ देखा है? कोर्ट में। वकील कहाँ काम करता है? यस, वकील कोर्ट में काम करता है। वकील कहाँ काम करता है स्टूडेंट्स बताओ बताओ। वकील कहाँ काम करता है? वकील कोर्ट में काम करता है। वकील कोर्ट में केस लड़ने का काम करता है। स्टूडेंट्स मुझे बताओ, आप बड़े होकर वकील बनोगे? कौन बड़े होकर वकील बनना चाहेगा? यस, तो वकील क्या, व से क्या आता है? वकील यानी एडवोकेट। और वकील कहाँ काम करता है स्टूडेंट्स बताओ? वकील कहाँ काम करता है? वकील कोर्ट में काम करता है। वकील कहाँ काम करता है? कोर्ट में। व से वकील भी आता है, व से वीणा। वीणा एक संगीत वाद्य यंत्र है। वीणा एक संगीत वाद्य यंत्र है। इसका इस्तेमाल संगीत को सुर ताल देने के लिए किया जाता है। वीणा का इस्तेमाल संगीत को सुर ताल देने का काम करता है। वीणा एक संगीत वाद्य, तो व से वीणा भी और व से वकील भी यानी एडवोकेट। व के बाद है श। श से शलजम यानी ट्यूनिप। स्टूडेंट्स आप लोगों ने शलजम की सब्जी खाई है मुझे बताओ?
बताओ, आप लोगों ने शलजम शलगम की सब्जी खाई? आप लोगों ने खाई होगी। श से शेर भी होता है, यानी लायन। शेर यानी लायन। बच्चों, हमारे जंगल का राजा कौन है मुझे बताओ? स्टूडेंट्स बताओ बताओ, हमारे जंगल का राजा कौन है? यस, हमारे जंगल का राजा शेर है। हमारे जंगल का राजा कौन है? शेर। शेर यानी कौन? जिसको हम बोलते हैं लायन। क्या बोलते हैं? लायन। वेरी गुड स्टूडेंट, शेर एक जंगली प्राणी है। शेर एक जंगली प्राणी यानी एनिमल है, जंगली एनिमल। क्या आप लोगों ने शेर को देखा है? आप लोगों ने टीवी में या जू में शेर को देखा ही होगा। आप लोगों ने टीवी में या जू में शेर को देखा ही होगा। शेर को शिकार करना बहुत पसंद है। शेर को क्या करना पसंद है? शिकार करना बहुत पसंद है लायन को। क्या स्टूडेंट्स? लायन को शिकार करना बहुत पसंद है। स्टूडेंट्स, आप लोगों ने टीवी में, डिस्कवरी में देखा ही होगा शेर को शिकार करते वक्त उसमें दिखाते हैं। तो श से क्या आता है? शेर यानी लायन। शेर क्या है? जंगल का राजा है। स्टूडेंट, जंगल का राजा कौन है? बताओ बताओ। यस, शेर जो है वो जंगल का राजा है। तो श से शेर भी आता है और श से शलगम भी आता है। यस। श के बाद हमारा नेक्स्ट व्यंजन है श। श से षटकोण। श से षटकोण। श के बाद है स। स से सूरज। स से सूरज यानी सन। सूरज को तो आपने देखा ही होगा स्टूडेंट्स, मुझे बताओ। सूरज को तो आपने देखा ही होगा और सूरज रोज सुबह आप लोगों ने देखा ही होगा ना। सूरज कब आता है मुझे बताओ? सूरज दिन में आता है। सूरज कब आता है स्टूडेंट? सूरज दिन में आता है। यस, तो सूरज को आप लोगों ने देखा ही होगा। सूरज यानी क्या? सूरज यानी सन, जिसे आप दिन में देखा ही होगा।
स से सूरज भी आता है, स से सेब यानी एप्पल। स से सेब यानी एप्पल। सेब एक फल है। सेब एक क्या है स्टूडेंट्स मुझे बताओ? फल है। सेब एक क्या है? फल है। सेब का रंग कैसा होता है? सेब लाल रंग का होता है। सेब कौन से रंग का होता है? सेब लाल रंग का होता है। बच्चों के आपने सेब यानी एप्पल खाया है कभी? मुझे बताओ। आप लोगों ने सेब एप्पल तो खाई होगा। किसको किसको एप्पल खाना पसंद है? बताओ बताओ किसको किसको एप्पल खाना पसंद है? यस। और सेब कौन से रंग का होता है? सेब यानी एप्पल लाल रंग का होता है। कौन से रंग का होता है? लाल रंग का। सेब हमारे शरीर के लिए भी बहुत अच्छा होता है। सेब हमारे शरीर के लिए भी और बहुत अच्छा होता है और हम लोगों को रोज सेब खाना चाहिए क्योंकि सेब जो है वो हमारे शरीर के लिए कैसा होता है स्टूडेंट्स? बहुत अच्छा होता है। यस। तो स से सूरज यानी सन भी आता है और स से सेब यानी एप्पल भी आता है। नेक्स्ट ह। ह से हाथी। ह से हाथी यानी एलिफेंट। हाथी एक बड़ा प्राणी है। हाथी एक क्या है? हाथी एक बड़ा प्राणी है। आप लोगों ने हाथी को जंगल में या सर्कस में तो देखा ही होगा ना स्टूडेंट्स? आप लोगों ने हाथी को जंगल में या सर्कस में देखा ही होगा। स्टूडेंट्स, जैसे घोड़े की सवारी करते हैं, जैसे घोड़े की सवारी करते हैं, वैसे हाथी की भी सवारी करते हैं। स्टूडेंट्स, क्या आप लोगों ने कभी हाथी की सवारी की है? मुझे बताओ, आप लोगों ने कभी हाथी की सवारी की है? हाथी की सवारी भी की जाती है। क्या आप लोगों ने कभी की है? हाथी एक विशाल जानवरों में से एक है। हाथी क्या है? एक विशाल जानवरों में से एक है। हाथी एक जंगली जानवर है। हाथी क्या है? हाथी एक जंगली जानवर है। हाथी को पालतू जानवर के रूप में भी रख सकते हैं। हाथी को पालतू जानवर के रूप में भी रखा जाता है। हाथी एक बड़ा प्राणी है। तो ह से हाथी यानी एलिफेंट।
ह से हाथी भी आता है और ह से हिरन भी आता है। ह से हिरन भी आता है, उसको बोलते हैं डियर। हिरन भी एक प्राणी है, यानी एनिमल है। हिरन जंगल में रहता है। डियर कहाँ रहता है स्टूडेंट्स? यस, डियर जंगल में रहता है। हिरन को दो सींग होते हैं। हिरन को क्या होते? दो सींग। क्या आप लोगों ने हिरन को देखा है? आप लोगों ने टीवी में, जू में हिरन को देखा ही होगा ना? यस। तो ह से क्या आता है? हाथी भी आता है यानी एलिफेंट, और ह से हिरन यानी डियर भी आता है। ह के बाद है श। श से क्षत्रिय। श से क्षत्रिय भी आता है और क्षमा भी होता है, आता है। उसके बाद है त्र। त्र से त्रिशूल। त्र से त्रिशूल। ज्ञ। ज्ञ से ज्ञानी। ज्ञ से ज्ञानी। यस स्टूडेंट्स, आज हम लोगों ने म से लेकर ज्ञ तक के व्यंजन पढ़े। कि आप लोगों को वो समझ आ गए व्यंजन? वेरी गुड। अभी आप लोग मेरे पीछे रीड करना। म, म से बताओ मछली। य, य से यज्ञ। र, र से रस्सी। ल, ल से लड्डू। व, व से वीणा। श, श से शेर भी आता है और शलगम भी आता है। श से षटकोण। स, स से सेब। ह, ह से हाथी। श, श से क्षत्रिय। त्र, त्र से त्रिशूल। और ज्ञ से क्या आता है? ज्ञानी। ज्ञ से क्या आता है? ज्ञानी। फिर से मेरे पीछे रीड करो स्टूडेंट्स। म, म से क्या आता है? मछली भी आता है और मटर भी आता है। य, य से यज्ञ। र, र से रथ भी आता है और रस्सी भी आती है। ल, ल से लड्डू, लड्डू भी आता है, लट्टू भी आता है, जो खेलने की चीज होती है। व, व से वकील भी आता है और वीणा भी आता है। श, श से शलगम।
भी आता है और शेर भी आता है। श से षटकोण, स स से सूरज भी आता है और सेब भी आता है। ह ह से हिरन और हाथी भी आता है। श श से क्षत्रिय, त्र त्र से त्रिशूल, ज्ञ ज्ञ से ज्ञानी। वेरी गुड स्टूडेंट्स, आज हम लोगों ने म से ज्ञ तक के व्यंजन पढ़े। आपको समझ आ गए स्टूडेंट्स? मुझे बताओ। वेरी गुड स्टूडेंट्स, हम लोगों ने पूरे व्यंजन पढ़ लिए। क से ज्ञ तक के व्यंजन पूरे हम लोगों ने कवर किए, पढ़ लिए। तो आपको सारे व्यंजन समझ आ गए मुझे बताओ। वेरी गुड। आपका आज का होमवर्क है लेसन का नाम डाल के व्यंजन लिखने हैं। क से ज्ञ तक के टू टाइम्स हिंदी के नोटबुक में आपको व्यंजन लिखने हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। और घर पे ये पूरे व्यंजन कॉन्सोनेंट रीड करने हैं, लर्न करने हैं, और कौन से शब्द से कौन सा, कौन से व्यंजन से कौन सा शब्द आता है वो भी बोलना है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो मुझे पता आपको समझ आ गया ना व्यंजन। Very good, thank you.